आज नौसेना दिवस हैं भारतिय नौसेना की भूमी का और उपलब्धियों को मानिता देने के लिए प्रती एक वर्ष चार दिसंबर को यह देन मनाये जाता हैं वर्ष 1971 में आज ही के दिन ऑपरेशन ट्राइटेंट के दौरान भारतिय नौसेना ने पेनेस खैबर सेहित पाकिस्तान के चार पोद डूबो दिये थें इस अभ्यान में सैक्डो पाकिस्तानी नौसेना कर्मी मारे गये थें आईए जानते हैं नौसेना दिवस के महत्व इतिहास और इसके बदलते स्वरूप को करीब से सफल हमला किया था इस हमले में पाकिस्तान के कई नौसेनिक संसाधनों को नश्ट कर दिया गया था आपरेशन ट्राइडिंट में भारतिय नौसेना ने रणनीतिक कोशलता और अदम में साहस का प्रदर्शन किया था तब से नौसेना दिवस भारत की समुद्री शक्ती का प्रतीक बन गया भारतिय नौसेना राश्ट्रिय सुरक्षा के लिहाज से महत्पूर्ण 7500 किलोमीटर से अधिक तटरेखा की सुरक्षा करती है और हिंद महासागर क्षेत्र में अपनी सतर्क उपस्तिती बनाय रखती है साथ ही नौसेना मालाबार, मिलन और रिम ओफ द पैसिफिक जैसे वैश्विक समुद्री अभियानों में भी भागिदारी करती है नौसेना, चक्रवात, बाड़ और सुनामी जैसी प्राकृतिक आपदाओं के दौरान राहत और बचाव अभियानों में मानविये सहायता मुहया कराती है नौसेना के समुद्री डकैती विरोधी अभियानों को नकेवल भारत में बलकि विशुस्तर पर भी सराहना मिल रही है भारत को एक मजबूत समुद्री शक्ती बनाये रखने के लिए भारतिय नौसेना ने बीते वर्षों में आत्म निर्भरता और आधुनी की करण पर खासा जोर दिया है भारतिय नौसेना बलू वाटर क्षमताओं को बढ़ाने, समुद्री निगरानी का विस्तार करने और साइबर सुरक्षा को मजबूत करने पर भी विशेश ध्यान दे रही है नौसेना ने रक्षा क्षेत्र में आत्म निर्भरता के लिए मेकिन इंडिया पहल के तहट भारतिय रक्षा उद्योगों के साथ साजेदारी की है पिशले पांच वर्षों के दोरान नौसेना के आधुनिकी करन बजट का दो तिहाई से अधिक हिस्सा स्वदेशी खरीद पर खर्च किया गया है जिसके परिणाम स्वरूप घरेलू रक्षा एको सिस्टम का त्वरित विकास भी संभव हुआ है नौसेना दिवस के इस खास मौके पर देश भर में विभिन कारिक्रम आयोजित किये जा रहे हैं ओपन शिप इविंस, फ्लाई पास्ट और युध्यभ्यास प्रदर्शनी जैसे आयोजन आम जनता को भारतिय नौसेना के शोर और तकनीकी क्षमता से परिचित कराते हैं